अब इस चीज में किस तरीके से ये चीजे होने वाली हैं ये भी मैं थोड़ा सा बताऊंगा लेकिन मैं सबसे पहले कुछ यूट्यूबर्स का नाम जरूर लोगा और मेरी रिक्वेस्ट है कि उन तक मेरी बात पहुँचे और सर एक बहुत छोटा सा और बहुत उम्र में भी स सबी इन बच्चों के साथ हैं क्या होगा वो देख लिया जाएगा तो सबसे पहले मैं खान से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि आप लाखों लोगों के दिल में इस समय राज करते हैं आप प्लीज इन बच्चों के लिए आवाज उठाएगा खान सर मेरी आपसे हाज करना है वो भी कट्की पड़ेगा आप हमारा इसमें रिक्वेस्ट कीजिए इसके अलावा मैं राकेश अधा सर से भी रिक्वेस्ट करूँगा कि सर प्लीज खोड़ी सी आप से रिक्वेस्ट है आप भी इसमें आगे आईएगा और मुझे आज भी याद है कुछ समय पहले से वीडियो शेयर किया दार, बच्चों को कहा था कि आप लोग भी समा आगया आईएगा, भले ही हम आपके comparison में वो उतनी चीज़े नहीं रखते हैं लेकि सर दिल में जोश और विश्वास बहुत हैं और हम यह मानते हैं कि अगर एक एक चीज़े जुड़ें तो रिजल्ट जरूर आएगा, आप लोगों से सर और आपके जैसे बहुत सारे और सभी टीचर से जिनका मैं नाम नहीं ले पाया हूँ, मेरी हाज जुड़ के request है कि प्लीज आप लोग सभी आगया आईएगा और इस आवाज को, सर SAC के आपके student जो है सर, railway का student जो है बहुत समझधार है, वो 10-10 साल patience रख सकता है, उसकी उम्र जाता होती है सर, इस बच्चे की age बता क्या होती है 20 साल होते नहीं है, उसकी उपर खतम हो जाती है cash patience, एक साल, दो साल, सर 4-5-5 साल इनके पास रखने का patience नहीं है क्योंकि इनका तो career यह आपके देखिए न कितना, 2-2,5-2 साल इनके पास होते है और किस उम्मीद के साथ यह सब कुछ चोड़के यहां entry करते है, और इनको पता जलता है कि इनका तो कुछ बचा ही नहीं है, सब कुछ हो चुका है सर मैसेज दिखाया उसने मुझे और मैसेज दिखा के बोला, सर यह मेरा दोस्त है, आप देख लीजे इसको the student was from Bihar, सर यह मेरा दोस्त था सर आप इस बात को समझ सकते हैं इसकी वो फोटो थी जब उसकी चिता जल वही थी मिरे फोन में आज भी है, मैंने कभी शेयर इनी गैसलीज को वो इतना प्रेशर में आगया था, बच्चा इतना प्रेशर में आ गया था ऐक तो हमारी society, वो इतना प्रेशर बना देती है सर 25 साल का बच्चा ये जानता है मैं कुछ भी करके अपने आपको समाल लूँगा सर ये 20-18 साल का बच्चा इतना प्रेशन नहीं हैंडल कर पाता है क्यों धकेला इसको और इस चीज़ मैं सबसे पहले मैं नहीं बोला कभी भी लेकि मेरी स्टूडेंट से भी रिक्वेस्ट है कि अपना प्रेशर कितना हावी अपने उपर भत होने दो कि तुम ऐसे कदम उठा पाओ और वो बच्चा मेरे सामने रोने लगा मैंने उसको वहीं चुपकिया मैंने कब बच्चे भी किसी के सामने शेयर मत करना यह चीज़ नहीं है सही नहीं है